Hey everyone, welcome back. So आज की वीडियो होने वाली है metahero के बारे में। metahero कैसा कॉइन है, किस तरह से वर्क करता है, कितना इसमें फ्यूचर पोटेंशियल है, ऐसे आपके माइंड में सवाल आएंगे, टोकनॉमिक्स कैसी, आपको बाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इन सारे सवालों का जवाब ये वीडियो होने वाली है। तो स्टार्ट करते वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको सारी अपडेट टाइम पे मिलती रहे। करंट में दस हजार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए। Thank you so much for the support and शाम को हम गिव अवे ऑलरेडी ड्रॉ करेंगे, so stay tuned for that. Current में आप देखोगे तो point double zero three five eight eight dollar पर ट्रेड कर रहा है एंड काफी डाउन है क्योंकि एक टाइम था जब इनिशियली लॉन्च हुआ था तो उस टाइम पे पॉइंट टू फाइव तक चला गया था, लेकिन उस टाइम पे सप्लाई कम थी। एज यूजुअल टोकनोमिक्स पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है फंडामेंटल एनालिसिस में, और उसके बाद सप्लाई इन्फ्यूजन होना शुरू हुआ और अभी करंट में सप्लाई काफी ज्यादा हो गई है। अगर इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करोगे तो 5.1 बिलियन अभी सर्कुलेशन सप्लाई है सर्कुलेशन में। मैक्सिमम सप्लाई आपको 10 बिलियन दिख जाएगी, लेकिन इसकी टोटल सप्लाई आपको 9.66 बिलियन, 9.766 बिलियन दिखेगी। द रीजन इज इनिशियली इनके जो टोकोनॉमिक्स में बर्न मैकेनिज्म भी था और काफी ज्यादा सप्लाई बर्न हो गई, लेकिन अभी उन्होंने मैकेनिज्म चेंज किया, उसको थोड़ा सा हम डिटेल में देखने वाले। If you if in case you want to buy it, gate dot I O पर अवेलेबल है, क्यू कॉइन पर अवेलेबल है, buy Bybit, L bank, buy swap, इस तरह से आपको सारे uh, जितने भी दिखेंगे टीयर टू एक्सचेंज दिख जाएंगे जिन पे ऑलरेडी लिस्टेड है। टीयर वन पर अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है। एंड अगर आपको बाई करना है तो आपके लिए सबसे ईजी रहेगा, आप बाइनेंस स्मार्ट चेन का ये कॉन्ट्रैक्ट कॉपी करो, पैनकेक स्वैप पे जाके स्वैप कर लो बीएनबी को या अपने बीयूएसडी को, जो भी आपके पास कॉइन है, और आप इसको इजीली बाय आउट कर सकते हो। सर्टिक स्कोर इनको 89 मिला है 100 में से, दैट इज गुड। 80 से अब सारा अच्छा रहता है तो आप इसको अच्छा कंसीडर कर सकते हो। व्हाइट पेपर इनका ओपन नहीं हो रहा है क्योंकि ये जल्दी ही चेंज करने वाले हैं, इन्होंने ऐसी अनाउंसमेंट की है। रोड मैप और व्हाइट पेपर जल्दी ही अपडेट करके अवेलेबल कराएंगे 2023 के लिए, तो इस वजह से ये यहाँ पे आपको अपीयर नहीं होगा। जब आप इसका एक्सप्लोरर ओपन करोगे तो बाकी तो सब ठीक है, लेकिन टॉप होल्डर में आपको दिख जाएगा जो एक वॉलेट है जिसके पास 19% सप्लाई लॉक है, दैट इज कंसर्निंग। अगर आप इसको ओपन करके देखोगे तो एग्जीक्यूट ट्रांजैक्शन, एग्जीक्यूट ट्रांजैक्शन इस तरह के टैग दिखेंगे, withdraw tokens and certain other tags also. तो ये definitely create multiple locks also ऐसे करके टैग दिखाएंगे, तो डेफिनेटली किसी पर्सन का वॉलेट नहीं है, so you don't need to worry about it. Next thing, ये करना क्या चाहते हैं, ये क्या क्रिएट करना चाहते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये एक्चुअली metaverse के लिए डेडिकेटेड है। ये metaverse में जो अवतार होते हैं इनका मानना है कि वो रियल वर्ल्ड से इंस्पायर्ड होने चाहिए, यानी अगर मेरे रियल वर्ल्ड में मैं ऐसा दिखता हूँ तो metaverse में भी मैं ऐसा ही दिखना चाहिए, दिखूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इस वजह से ये क्या करते हैं कि ये रियल ह्यूमंस को स्कैन करते हैं, उनका metaverse का जो अवतार है वो क्रिएट करते हैं और इससे वो उस अवतार के साथ वो इंटरेक्ट कर सकते हैं metaverse में। अब ये सिर्फ ह्यूमंस तक ही लिमिटेड नहीं है, इनका मानना है कि जैसे रियल लाइफ ऑब्जेक्ट्स को भी स्कैन किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक म्यूजियम है और उसमें बहुत सारे एंटिक पीस रखे हुए हैं, अगर उनको स्कैन करके और उनका जो डिजिटल वर्जन बना दिया जाए म्यूजियम का metaverse में, लोग बस अपने उसमें एंटर करें metaverse में और जाके उनको देख सकते हैं और वो पूरा आनंद ले सकते हैं जैसा वो रियल वर्ल्ड में लेते हैं। अब हो सकता है कोई म्यूजियम है वो जर्मनी में है, कोई म्यूजियम है जो यूएसए में है या फिर इंग्लैंड में है, तो आपको वहां तक जाने के लिए, देखने के लिए लाखों रुपए खर्च करने पड़ जाएंगे। लेकिन metaverse में आपको अगर उसका एक्सपीरियंस लेना है तो आप इजीली जाइए और बहुत कम कॉस्ट के साथ आप उसका वही एक्सपीरियंस ले सकते हैं। तो ये सिर्फ ह्यूमन तक लिमिटेड नहीं रहेगा, ये रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट्स को भी उसमें इंक्लूड करने वाले हैं, ऐसा भी उन्होंने क्लियरली बोला है। नेक्स्ट थिंग, इसकी जो एक प्लेस पर अभी ऑलरेडी स्कैनिंग चालू हो गई है और दुनिया में और भी जगहों पे स्टार्ट करेंगे। इसकी जो कंपनी है जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वोल्फ डिजिटल वर्ल्ड, वो काफ़ी रेपुटेड कंपनी के साथ पहले काम कर चुकी है, तो ये अपने उसके लिए काफ़ी सीरियस है। मेन चीज़ आप ये भी ध्यान रखें, उनको 10 मिलियन डॉलर की फंडिंग इनिशियली मिल गई थी, तो कंपनी के पास अनफ फंड है इसको डेवलप करने के लिए। तो ऐसा नहीं होगा कि डेवलप करने के लिए फंड ना बचे और बाद में कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो। Gaming, virtual reality, augmented reality, fashion, social media and medicine, इस पर मेनली फोकस करेंगे। इस तरह का कुछ दिखेगा, वो स्कैनिंग वाला चैम्बर है, वहां पे आप ह्यूमन एंटर करेंगे और वो there will be so many light setup and cameras, और उसको स्कैन करने के बाद उनका रियल वर्ल्ड अवतार क्रिएट हो जाएगा। और real world avatar in the sense real world से इंस्पायर्ड metaverse वाला अवतार क्रिएट हो जाएगा, जो जिसको लेके वो इंटरेक्ट कर सकते हैं metaverse में। देयर सो मेनी कंपनीज इसके साथ ऑलरेडी मतलब इस कंपनी ने काम किया है, वोल्फ ग्रुप ने। डिज्नी आप देख सकते हो, इसमें बड़ा नाम है, वोल्क्सवैगन है, टोयोटा है, फेरारी है, इस तरह के बड़े नाम भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट थिंग जो हम डिटेल में देखने वाले हैं, अभी करंट में आप देखोगे तो ये कहाँ पे अभी सेटअप है इसका, अ, अभी दुबई में है। अब बाकी जगह to be announce, to be announce लिखा है, जैसे दुनिया में अलग अलग जगहों पे लेके आएंगे वैसे वैसे अनाउंस करते जाएंगे, यहाँ पे अपडेट करते जाएंगे, लेकिन एक जगह पर भी स्कैनिंग हो रही है। That is the leap जो दुबई ने ली है कि दुबई अपने आप को मतलब ब्लॉकचेन बेस्ड कह सकते हैं, ब्लॉकचेन की कैपिटल स्टेब्लिश करना चाहता है, और यहाँ इंडिया है जो टैक्स वैक्स लगा के इसको बिल्कुल खत्म ही कर देना चाहता है, जो फ्यूचर है एक्चुअली उसको। एक चीज और यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगा, बहुत सारे लोगों के माइंड में डाउट आ गया है ऑलरेडी metaverse को लेके, पता नहीं metaverse क्या है, metaverse एकदम हाइप है और ऑल मतलब ऐसा है। अगर आपने वीडियो देखी है कोई टेंशन नहीं है, अगर आपने नहीं देखी है तो एटलीस्ट आपको एक बार ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए, आपके बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे metaverse से जुड़े हुए, एनएफटी से जुड़े हुए और वेब 3.0 से जुड़े हुए। मैंने काफी शॉर्ट पीरियड में जो मेन मेन हाईलाइट है उनको इंक्लूड करके इस वीडियो, इस वीडियो को क्रिएट किया है। ऑलरेडी आपको पता है कौन सा यूट्यूबर है जो इस तरह के बड़े बड़े क्लेम करके कि metaverse इंडिया में फ्यूचर नहीं and all that, you have already, आपने ऑलरेडी सुना हुआ है, मतलब ऐसा कह सकते हो, और उसमें आप जाके देख सकते हो डिटेल में। अनदर थिंग, ये और भी क्या मतलब करने वाले, एक इन्होंने रिसेंटली एक अनाउंसमेंट की थी जिसमें आ, ये क्या करने वाले, गेमिंग अवतार भी इंक्लूड करने वाले, तो वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कुछ इस तरह से कि उसमें उसी चैम्बर के बीच में जैसे गेम फाइट हो रही होगी और वही आप इंजॉय कर सकते हो, वो आपको रिफ्लेक्ट होगी metaverse में, जैसे कि वो थ्री डी अवतार आपस में फाइट कर रहे हैं। जैसा लोग टीवी पे गेम देखना एंजॉय कर सक, करते हैं, वो रियल वर्ल्ड मतलब जैसा रियल वर्ल्ड में एंजॉय करते हैं वैसा वो metaverse में एंजॉय कर सकते हैं और वो लाइव होते हुए देखेंगे उसको metaverse में। तो इस तरह का कंसेप्ट ये जल्दी ही डेवलप करने वाले हैं और इसके लिए उन्होंने टीजर भी अवेलेबल कराया है how it will work actually, और उसमें वो आ, चैम्बर में जाएँगे, जैसे होता है ना गेमिंग लाइक गेम काफ़ी फ़ेमस है। आ, लोग देखना पसंद करते हैं फाइट्स होती हैं इस तरह के गेम काफ़ी पसंद करते हैं। नेक्स्ट थिंग आपको ये भी ध्यान रखनी है रोड मैप में यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि जल्दी ही 2023 का रोड मैप अवेलेबल करा देंगे। This announcement जो ये अब देख रहे हो तीस सितंबर को हुई है तो रिसेंटली हुई ज़्यादा पहले नहीं हुई है। तो हमें वेट करना चाहिए कुछ वीक्स का टाइम आएगा उन्होंने कुछ वीक्स में वो रोड मैप और व्हाइट पेपर दोनों अवेलेबल करा देंगे। That is fine अब नेक्स्ट थिंग यहाँ पे आपको ध्यान से समझना चाहिए फिर हम टोकोनॉमिक्स पार्ट पे जाएँगे। इनिशियली इनकी टोकोनॉमिक्स में आ, काफ़ी ज़्यादा टैक्स था उसमें बर्न मैकेनिज्म भी था। बर्न इन द सेंस के सर्टेन हिस्सा उसका बर्न में जाता था लिक्विडिटी पूल में जाता था। इस तरह का उन्होंने कई सारी चीज़ें रखी। जब जब इन्होंने ट्राई किया कि ये जो बड़े बड़े टीयर वन सेंट्रल एक्सचेंज उन पर लिस्ट होना चाहे तो उन्होंने उसके लिए रिफ्यूज कर दिया। रिफ्यूज क्यों कर दिया? बिकॉज़ जो टीयर वन एक्सचेंजेस होते हैं वो कभी भी ऐसे टोकन्स को प्रेफर नहीं करते जिनमें हैवी बाई सेल टैक्स होता है या जिनमें बाई सेल की लिमिट होती है। आ, ऐसे टोकन्स को वो मतलब बहुत ही बेकार कंसीडर करते हैं और इस वजह से वो कोऑपरेट नहीं करते हैं ऐसे टोकन्स के साथ या कॉइन्स के साथ। नेक्स्ट थिंग इन्होंने यहाँ पे अनाउंस किया है कि अब से लेके ये इंप्लीमेंट हो गया एक्चुअली ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को कि जहाँ से वो ज़ीरो परसेंट फ़ीस रख देंगे, यानी बाई सेल में कोई टैक्स नहीं, अब अब कोई टैक्स टैक्स नहीं कटेगा। आप बाई करो इजीली सेल करो और उसमें दस मिलियन डॉलर का एयर ड्रॉप भी रखा है क्योंकि उनके पास ऑलरेडी सत्तर मिलियन डॉलर की लिक्विडिटी ऑलरेडी हो गई थी जो पहले उन्होंने टैक्स रखा था उसकी वजह से। पहले फोर परसेंट वन फ़ीस मतलब वन फ़ीस भी रखी थी उसमें जिसमें जिसकी वजह से लगभग फाइव परसेंट जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो ऑलरेडी बर्न हो गई है। अब ये क्या करने वाले है कि उन्होंने ऑलरेडी बता दिया कि ये इंप्लीमेंट हो जाएगा सितंबर ट्वेंटी फिफ्थ को, यानी इंप्लीमेंट हो चुका है। अब कोई बाई सेल टैक्स नहीं है और ये कर क्यों रहे हैं? क्योंकि ऑलरेडी बात कर चुके हैं कुछ सेंट्रलाइज एक्सचेंज से एक्सचेंज से जो टीयर वन वाले हैं और वहाँ पे लिस्ट होना चाहते हैं और वो उन्होंने लिस्टिंग से इसीलिए मना किया इनकी टोकोनॉमिक्स देख के तो उन्होंने अपने टोकोनॉमिक्स अपडेट किए और अब ये मतलब वो ट्राई कर रहे हैं जल्दी से जल्दी सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पे बड़े बड़े जो टीयर वन है उन पर लिस्ट होने के लिए। तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा इस कॉइन के लिए। टोकोनॉमिक्स पार्ट को थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं कि पहले इनिशियली जब इसकी टोटल सप्लाई टेन बिलियन मतलब मैक्सिमम सप्लाई टेन बिलियन हो सकती है, उसमें से one billion private pre sale में गई, one billion for public pre sale and two billion for liquidity pool जो लॉक्ड कर दी गई, ठीक है ना। अब यहाँ पे ऐसा समझ लो कि ये वाली तो लगभग सर्कुलेशन में आ गई है और उसके बाद ये भी लगभग सर्कुलेशन में आ गई है, तो यहाँ पे और ये ऑलरेडी लॉक्ड है, तो इसके लिए हमें टेंशन नहीं लेनी है। तो उसके टू बिलियन ऑलरेडी लॉक्ड है, अब जो remaining two billion already locked है ये सर्कुलेशन में आ गई, तो इसकी टेंशन ले लेनी है। और टू ये जो बाकी के बच्चे इनको थोड़ा सा देखते हैं। टू बिलियन इन्होंने अलॉट किया है टीम और एडवाइजर के लिए। अब इसमें क्या कंडीशन रखे, तीस थर्टी मंथ का लॉक लॉक है और ten percent unlocked every six month. अब ये जो टोकन आया है वो ऐसा समझ लो दो हजार इक्कीस में करीब करीब जुलाई में ही आया था, तो उस टाइम पे अगर आप देखोगे और उसी टाइम पे लगभग आते ही ये लिस्ट हो गया था कॉइन मार्केट कैप पे भी। तो नौ जुलाई 2021 को ये आया है टोकन एग्जिस्टेंस में, या कह सकते हो इसका टीजी इवेंट हुआ है, यानी लगभग उसी टाइम पे दस पंद्रह दिन के अंतर पे। तो उस केस में आप ऐसा समझ लो कि ये अगले बुल रन तक सर्कुलेशन में नहीं आएगी और उसके बाद आएगी भी तो टेन परसेंट आएगी, फिर उसके बाद बाकी सिक्स मंथ के बाद। तो अभी हाल फ़िलहाल में इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेनी तो दो दो बिलियन की और टेंशन खत्म। टोटल चार बिलियन की टेंशन खत्म, क्योंकि दो बिलियन लॉक्ड हो गई है। उसके बाद वन बिलियन जो है वो कंपनी रिजर्व्स के लिए है। इस केस में क्या रखा है इन्होंने? फाइव ईयर लॉकअप पाँच साल तक लॉक रहेगी, उसके बाद टेन परसेंट लॉक होके आएगी अनलॉक होके आएगी एवरी सिक्स मंथ इसके लिए भी आपको हाल फ़िलहाल में टेंशन नहीं लेनी है। One billion for exchange listing इसमें क्या रखा? Fifty percent locked with ten percent unlocked every month उसके बाद one billion for strategic partner fifty percent locked with ten percent unlocked every every month and one billion for marketing fifty percent lock with ten percent unlocked ten percent sorry यहाँ पे बिलियन बोल गए गलती से ten percent unlocked every month तो उस केस में अगर आप करंट में इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई देखोगे, उस हिसाब से लगभग जितनी सर्कुलेशन में आनी चाहिए, वो आ गई है। अब ज़्यादा हैवी सर्कुलेशन में आने के चांसेस नहीं है। तो इसके लिए आप टेंशन फ्री हो सकते हो कि अब ज़्यादा इन्फ्यूजन नहीं होगा। एटलीस्ट अगले बुल रन तक नहीं, क्योंकि सबसे पहले सर्कुलेशन में आएगी ये वाली जो दो बिलियन है टीम एंड एडवाइजर्स के लिए, लेकिन उसमें ऑलरेडी थर्टी मंथ का लॉकअप है तो आ, काफ़ी ज़्यादा टाइम है उसके लिए तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेनी है। अब थोड़ा सा देखते हैं इसके प्राइस प्रोडिक्शन वाले पार्ट को, कितना इसके लिए संभव है और किस, जिस रिवॉल्यूशन को क्रिएट करना चाहते हैं उस हिसाब से सक्सेसफुल हो पाएँगे या नहीं हो पाएँगे। पास्ट में अगर आप देखोगे तो पहले इसकी सप्लाई मतलब यानी सर्कुलेटिंग सप्लाई यहाँ पे अपडेटेड नहीं थी, इस वजह से यहाँ नहीं दिखा रहा था। तो नियरली आप 700 मिलियन का मार्केट कैप का फिगर देख सकते हो, उन्होंने 700 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पहले ऑलरेडी अचीव की है और बड़े आसानी से हँसते खेलते ये प्रोजेक्ट आराम से ऐसा समझ लो 1.5 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव कर सकता है, जिसमें इजीली ये यहाँ से करंट प्राइस से 80 से इक्यासी गुना करने की इसमें क्षमता है। तो इस केस में इस कॉइन का डेफिनेटली आप एक्युमुलेशन स्टार्ट कर सकते हो एसआईपी मैनर में, थोड़ा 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 करके बाई करना शुरू कर दो और होल्ड करना शुरू करो, क्योंकि जैसे जैसे सेंट्रल एक्सचेंज पे लिस्टिंग होगी टीयर वन पे, वैसे कॉइन पंप करेगा। कॉइन बहुत अच्छा है, कंसेप्ट बहुत अच्छा है, रियल यूटिलिटी है और काफी ज्यादा एस्टेब्लिश कंपनी है इसके बिहाइंड में। तो ऐसा भी नहीं है कि मतलब लाइक बेकार प्रोजेक्ट नहीं है, प्रोजेक्ट डेफिनेटली अच्छा है and you can buy it but small fraction small fraction में और uh, लंबे टाइम के लिए। तो ये definitely eighty to eighty one x आपका करके अगले बुल रन तक दे सकता है। So that's all for today. I hope you like the video. Video अच्छी वीडियो लाइक जरूर करें and make sure you subscribe the channel. Thank you guys.